Hello everyone, welcome to new video of that Liverpool guy. मेरा नाम है दर्शन और फाइनली अगस्त में लिवरपूल फैंस के लिए एक अच्छी न्यूज़ है मेरे हिसाब से, क्योंकि पिछले महीने जुलाई में बहुत कुछ बोलने को नहीं था, ट्रांसफर की कोई भी लिंक नहीं आ रही थी, कोई भी न्यूमर या फिर अपडेट नहीं आ रहा था, तो हम कुछ डिस्कस नहीं कर पा रहे थे। मगर फाइनली जैसे बहुत सारे आउटलेट्स ने, बहुत सारे मीडिया आउटलेट्स ने कहा था कि Liverpool will be active in August, तो अभी लग रहा है कि वो शायद सच है, क्योंकि फाइनली बहुत सारे न्यूज़ बाहर आए हैं रिगार्डिंग ट्रांसफर। और सबसे पहली बात तो फाबियो करवालियो की हम करेंगे। फाबियो करवालियो के लिए एक बिड आई है फ्रॉम the Southampton, 15 million की बिड थी वो, और लिवरपूल ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। देखो, इस केस में मेरा ओपिनियन ये है कि 15 million for Fabio Carvalho was a fair offer, मगर क्लब फाबियो करवालियो को बहुत ही हाईली रेट करता है और मैं बिल्कुल अग्री करता हूँ अपने क्लब के साथ कि पोटेंशियल तो बहुत अच्छा है। आप सभी ने देखा होगा जिस तरह से फाबियो करवालियो वो लेफ्ट साइड पे ऑपरेट करता है, आपको कभी-कभी कुटिन्हो की भी थोड़ी याद आ जाती होगी। तो प्लेयर के पास पोटेंशियल बहुत अच्छा है, जिस तरह से वो लेफ्ट स्पेसिस को ऑक्यूपाई करता है, वहां से चांसेस क्रिएट करता है, फिनिशिंग भी अच्छी है। हमने पहली मैच में देखा, दूसरी मैच में देखा अगेंस्ट यूनाइटेड, दो कंसेक्यूटिव गोल भी उसने फ्रेंडली में मारे हैं। और हल्क के साथ वो पिछले सीजन लोन पे गया था, वहां पे भी उसने बहुत अच्छा किया था। तो I think शायद इसीलिए क्लब थोड़ा ज्यादा पैसा मांग रहा है। साउथहैम्पटन का मैनेजर बहुत ही ज्यादा रेट करता है फाबियो करवालियो को, तो मुझे लगता है कि शायद साउथहैम्पटन एक नई इम्प्रूव बीट के साथ आएगा। मेरे ओपिनियन में this is the right time to sell Fabio Carvalho, क्योंकि प्लेयर को भी एक अश्योर्ड गेम टाइम चाहिए, उसको चाहिए कि उसको एक इंपॉर्टेंट रोल खेलने को मिले rather than sitting on the bench. और मैं कहूंगा कि यार वो गलत भी नहीं है। देखो, उसकी जो एज है वहां पे अगर उसको एक रेगुलर गेम टाइम मिलेगा तो जो हम अभी बात करें उनका बहुत ज्यादा पोटेंशियल है, उसको वो रीच कर पाएगा। और अभी हमारे पास लेफ्ट साइड पे बहुत सारे प्लेयर आप गिन सकते हो। लुइस डियास हमारा स्टार्टर है लेफ्ट साइड पे, गैपको का यूरो बहुत ही अच्छा गया लेफ्ट साइड पे खेलते हुए, जोटा को हम बोल नहीं सकते, even Darwin Nunez can play on that left side. तो हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे प्लेयर है जो लेफ्ट साइड या फिर लेफ्ट विंग का जो रोल है वो खेल सकते, तो हमको एक और ऑप्शन नहीं चाहिए एट this moment. और क्लब लोन पे भी नहीं बेचना चाहता क्योंकि क्लब को थोड़े पैसे भी जनरेट करना है। तो मेरे हिसाब से अगर 20 मिलियन की बीड आए तो लिवरपूल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। आपको क्या लगता है? आप अपने ओपिनियन प्लीज कमेंट में लिखिए। मूव करते हैं नेक्स्ट जो न्यूज आई है उस पर, और वो न्यूज है जो गोमस के बारे में। देखो, जो गोमस के बारे में ऐसी न्यूज थी कि यार सबसे पहले तो फैक्ट है कि भाई हमने गॉर्डन के लिए जो गोमस को ऑफर किया था, जो गोमस फॉर 45 मिलियन और गॉर्डन के हम 75 मिलियन देने वाले थे। अग्रीड भी हो गया था न्यूकासल के साथ ये डील, और उसके बाद मेडिकल भी बुक हो गया था, मगर फाइनल स्टेज पे आके ये डील कोलैप्स हो गई। और उसके बाद से ऐसी बहुत सारी रूमर आ रहे हैं कि Joe Gomez wants to leave for regular game time, उसको सेंटर बैक पे खेलना है, तो शायद वो अब मूव अवे फ्रॉम लिवरपूल देख रहा है। मगर आज कंफर्मेशन आ गया है कि Joe Gomez has committed to our club, वो प्रूफ करना चाहता है लोगों को और स्लॉट की सिस्टम में खुद को एक की प्लेयर के तरह पे देखना चाहता है और he will prove himself, ऐसी बात आई है बाहर। तो मैं तो बहुत खुश हूँ भाई, मैं एज अ फैन जो गोमस को बहुत पसंद करता हूँ from the last season. Last season अगर आपको याद हो तो हर जगह पे खेला है बंदा, कभी लेफ्ट बैक पे खेलता था, कभी राइट बैक में, कभी सेंटर बैक में, अरे डीएम पे भी हमने खिलाया है जो गोमस को। तो बहुत जगह वो कवर करता है और मैं बहुत ज्यादा कंफर्टेबल होता हूँ जब मैं देखता हूँ Joe Gomez at left back. देखो रॉबर्टसन इंजर्ड है अभी, शायद वो पहली मैच भी मिस करते। Tsimikas as good as Tsimikas is, कभी कभी वो गलती कर देता है ना, तो थोड़ा आप कह लो स्ट्रेस रहता है। तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आपका अलग हो सकता है, मगर जब भी Joe Gomez at left back मैं देखता हूँ मैं बहुत ज्यादा रिलीफ होता हूँ, मैं कहूँगा कि टेंशन कम होता है। तो इसीलिए ये मेरे लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। आपको क्या लगता है कि Joe Gomez is staying at our club, आप उससे खुश हो या नहीं, या आप बेचना चाहते थे जो गोमस को या नहीं? आप अपना ओपिनियन कमेंट में लिखिए। तीसरी एक न्यूज़ है और वो बहुत सी लॉजिकल न्यूज़ है कि भाई जो गोमस अभी रुक रहा है, लिवरपूल अभी गॉर्डन के लिए बिड नहीं करेगा इस ट्रांसफर विंडो में। अभी बहुत अनलाइकली है कि इतना बड़ी अमाउंट के साथ लिवरपूल एक ऐसी एरिया के पीछे जाएगा जिसकी उनको ज़रूरत नहीं है। हमने फाबियो करवालियो वाले पार्ट में बोला, जैसे मैंने कहा कि हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे लेफ्ट विंगर हैं, तो शायद वो गॉर्डन वाली जो न्यूज़ है ना, या फिर जो भी ट्रांसफ़र है वो इस सीज़न तो नहीं हो पाएगा, इस समर ट्रांसफर विंडो में अभी अनलाइकली है ऐसा बोल रहे हैं। तो उसके अलावा एक और न्यूज़ है और वो न्यूज़ ऐसी है कि भाई जो भी हमारे मेन प्लेयर है जो यूरोस के लेटेस्ट स्टेज में पहुंचे थे, कोपा अमेरिका के फाइनल स्टेज में पहुंचे थे, वो सभी वापस आ चुका है एक से training centre. Van Dijk, Trent, Gomez, अपना नूनस और लुइस डियास, ये और कोडी गैप को, ये सभी लोग एक साथ ट्रेनिंग सेंटर ज्वाइन हो चुके हैं। और हमारा जो क्लब है अमेरिका का टूर से भी अब वापस आ रहा है, मतलब कि जो भी टीम गई थी ना अमेरिकन प्री सीजन टूर में, वो भी वापस आ रही है। तो finally we will see a full squad और होपफुली एक और हमारी फ्रेंडली है उसमें अच्छा परफॉर्म करें और एक अच्छे कैंपेन की शुरुआत करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप अपना ओपिनियन कमेंट में लिख सकते हैं। आप please hit the like button, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।